परिवर्तनशीलता, जीवन में अध्यापक और छात्र दोनों को कितना परिवर्तनशील होना आवश्यक है, इसके बारे में समझने की ज़रूरत है। देखिए, बदलाव प्रकृति का नियम है, वैसे बदलाव मानव स्वभाव, मानव क्रियाकलापों में भी होना आवश्यक है। यदि आप बदलाव को स्वीकृति अपने जीवन में नहीं देते तो ये जरूर याद रखिएगा कि आप अपनी जीवन की उस रेस से जिस पे सारी दुनिया भाग रही है, पिछड़ते चले जाएंगे। अगर आप छोटा सा ध्यान दीजिए, पहले हेलीकॉप्टर लेके लोग जाते थे, कैमरा लेके वीडियो शूट करते थे। हेलीकॉप्टर पायलट उड़ाता था, एक प्रोफेशेंट पायलट होता था, प्रोफेशेंट बहुत प्यारा पायलट। एक उससे ज़्यादा एफिशिएंट कैमरामैन होता था जो लटकता था कैमरा लेके। ड्रोन आ गए, दोनों की नौकरी चली गई। आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आने के बाद हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बाद स्क्रिप्ट लिखनी स्टार्ट कर दी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बाद हमने एआई एंकर ले आए, तो आने वाले टाइम पे एंकर की नौकरी चली जाएगी। ऐसे ही एक शिक्षक जो बहुत पुराना यूपीएससी का अच्छा टीचर था, पर टेक्नोलॉजी एक्सेप्ट नहीं की, आज वो कैमरे के सामने नहीं है, स्मार्ट पैनल के सामने नहीं है, वो पढ़ा नहीं पाता, उसकी एज ऐसी है, वो टेक्नोलॉजी को समझ नहीं पा रहा, वो ट्रेडिशनल बुक से पढ़ाना चाहता है, तो वो रेस से बाहर हो गया। सेम आपके लिए, आपको टेक्नोलॉजी को यूज़ करना है, मिसयूज़ नहीं। याद रखिए, भेड़ों की भीड़ में चलने से बेहतर है शेर की तरह कुछ अच्छा करके अच्छा रिजल्ट देना। तो परिवर्तनशील बनिए, क्योंकि परिवर्तनशीलता ही जीवन का आधार है।